नमस्कार, मैं डॉक्टर ओम प्रकाश बैरवा, सहायक आचार्य संस्कृत, राजकीय स्नातकोत्तर महाविद्यालय झालावाड़। आज हम महाकवि माघ द्वारा रचित शिशुपाल वधम महाकाव्य के द्वितीय सर्ग का अध्ययन करेंगे। मंत्रणा गृह में भगवान श्री कृष्ण, उद्धव एवं बलराम जी की शोभा का वर्णन किया गया है। सार्धम उद्धव सीरिभ्याम अथ सावास दत्सदः गुरु काव्यानुगाम बिभ्रत चांद्रिमभिनभे श्रियम। सार्धम उद्धव सीरिभ्याम अथ असौ आसदत्त सदः गुरु काव्यानुगाम बिभ्रत चांद्रीम अभिनभय श्रियम। अथ असौ, अथ यानी इसी प्रकार असौ भगवान श्री कृष्ण अभिनभ, नभ यानी आकाश मंडल, आकाश तो अभिनव आकाश मंडल में इसी प्रकार भगवान श्री कृष्ण आकाश मंडल में गुरु काव्यानुगाम चांद्रीम श्रियम बिभ्रत। गुरु काव्य अनुगाम चांद्रीम, गुरु बृहस्पति और काव्य शुक्राचार्य, जो राक्षसों के या दैत्यों के जो गुरु हैं शुक्राचार्य, अनुगाम यानी से युक्त, बृहस्पति तथा शुक्राचार्य से युक्त। चांद्रिम श्रियम, चांद्रिम चंद्रमा की, श्रियम यानी शोभा को, सुंदरता को, विभ्रत धारण करते हुए उद्धव सीरिभ्याम सार्धम, उद्धव और सीरिभ्याम बलराम जी के सार्धम यानी साथ, उद्धव और बलराम जी के साथ सद आसदत्त, सद यानी सभा गृह में, आसदत्त यानी बैठे। इसी प्रकार भगवान श्री कृष्ण आकाश मंडल में बृहस्पति तथा शुक्राचार्य से युक्त चंद्रमा की शोभा को धारण करते हुए उद्धव और बलराम जी के साथ सभागृह में बैठे।
गुरु काव्यौ बृहस्पति शुक्राव अनुगाव अनुयायिनौ यस्याम ताम। गीस्पति धीष्ण गुरुः इति शुक्र है दैत्य गुरु काव्य इति च अमर। है जो अमर सिंह का जो अमर कोश है, उसमें बृहस्प, जो बृहस्पति है, उसके जो पर्यायवाची है, वो इसमें बताए हैं। गीस्पति, धिष्ण है और गुरु। और जो शुक्राचार्य है, उसके जो पर्यायवाची है, वो है शुक्र है, दैत्य गुरु काव्य है इति। ये अमरकोश में इनके जो समानार्थक शब्द मिलते हैं। गुरु काव्यानुगाम, गुरु बृहस्पति, काव्य है, शुक्र है, तौ अनुयायिनौ यस्याम ताम अभिनव है, नभ है, अभि इत अभिनव है, अव्यय भाव है। इस श्लोक में चंद्रमा से भगवान श्री कृष्ण की, बृहस्पति से उद्धव की, शुक्र से बलराम जी की और मंत्रणा गृह की आकाश से समता की गई है। अगला श्लोक में मंत्रणा गृह में सभा वेदी पर इन तीनों की शोभा का निरूपण किया गया है। जाज्वल्यमाना जगत है शांति ये समुपेयुषे वैद्योत्तिष्ठ सभा वेद्याम असौ नरसिखी त्रयी। जाज्वल्यमाना जगत है शांति ये समुपेयुषी वैद्योत्तिष्ठ सभा वेद्याम असौ नरसिखी त्रयी। जगत जगत यानी संसार के शांति कल्याण के लिए, मंगल के लिए, संसार के कल्याण के लिए समुपये समुपेयुषी मिलने वाली, एकत्र होने वाली, जाज्वल माना तेज से दमकती हुई, असौ यह नर शिखी त्रयी, नर श्री कृष्ण उद्धव एवं बलराम रूपी शिखी त्रयी जो अग्नि त्रय, अग्नि त्रिमूर्ति है, अग्नि की जो त्रिमूर्ति है, सभा वेद्याम सभा वेदी पर व्यद्योतिष्ठ है, प्रदीप्त हुई। संसार के कल्याण के लिए मिलने वाली, एकत्र होने वाली, तेज से दमकती हुई यह नर श्री कृष्ण उद्धव बलराम रूपी अग्नि की त्रिमूर्ति सभा वेदी पर प्रदीप्त हुई। जाज्वल्यमाना ज्वल धातु से यंग लट लकार सानच और टाप प्रथमा विभक्ति एक वचन में जाजल मानव शब्द बनता है। समुपेयुषी सम उपसर्ग पूर्वक सम और उप उपसर्ग पूर्वक क्वसु धातु से गीप प्रथमा विभक्ति एक वचन में समुपयेसु बनता है। व्यद्योतिष्ठ वि उपसर्ग पूर्वक द्युत धातु से लुंग लकार प्रथम पुरुष एक वचन। नरसिक त्रयी नरा एव शिखिन है अग्निय तेषाम त्रयी तत्पुरुष। अग्नियाँ तीन होती हैं, गार्हपत्याग्नि, दक्षिणाग्नि और आहवनीयाग्नि। जैसे यज्ञ वेदी पर इनका सम्मिलन विश्व के कल्याण के लिए होता है, उसी प्रकार अग्नि तुल्य तेजस्वी इन तीनों का सभा वेदी पर एकत्रित होना संसार के कल्याण का हेतु होगा, यह बात ध्वनित होती है। इसमें रूपक अलंकार है।